शिमारू के नई वेडियोज के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना ना भूलें चंद्र भस्त्री का प्राणिया चंद्र भस्त्री का प्राणिया चंद्र भस्त्री का में आपने दाय छित्र को दबाया और बाई नाख से पुने लोहार की धोंकनी के समान स्वास लेना है और छोड़ना है जितना गहरा फोर्स आपकी स्वास में होगा उतना आपके कफ के दोश दूर होंगे कफ नाशनी विशोशने भस्त्रा बिलोह का रस्य जालंदर बंद्र एन चिन को अपनी कॉलर बुन में लॉक करना इस क्रिया से आपके थायरेट के प्रॉब्लम्स दूर होंगे अधिक्तम स्वास को अंदर रोखने का भ्यास करें बस्त्रा बिलोह का रस्य रेच पूरो ससंप्रमों गपाल भाती विर्ख्याता गफ नाशनी विशोशने यह आपके अंदर के तमाम कफ को जलाने में खत्म करने में समर्थ है बदमासम में बैठी रहें चिन मुत्रा प्रत्यक प्राणयाम करने के बाद आपको शांत बैठना है सूर्य चंद्रो बस्तिका प्राणयाम सूर्य चंद्रो बस्तिका प्राणयाम अब आपको दाईं और बाईं नाट से लोहार के धोंकनी के समान स्वास लेना है और छोड़ना है दाईं से बाया, बाईं से बाया, दाईं से बाया, बाईं से बाया इस प्रकार लगातार आप स्वास लेते रहें छोड़ते रहें स्वास को लेना, छोड़ना यह क्रिया भी आपके अंदर के तमाम कफ के दोश को खत्म करने में समर्थ है और उसकी बाद गहरी स्वास अंदर लेकर जाल अंदर बंदे लगाना है यहने ठुटी को कॉलर बोन में लॉक कर देना है यह क्रिया भी आपके थ्वरेट गेंड्स के लिए मदुमें के लिए दमा के मरीजों के लिए अपच को दूर करने के लिए मांसिक छमताओं को बढाने के लिए शुबकारी है लापकारी है क्रियाओं का प्रयोग बहुती धीरे धीरे आइस्ता इस्ता समस्दारी से करें और दूसरी नावसे स्वास को बाहर निकाल कर समानने हो जाएं पदमासन की स्थिती में ही आप प्रतेक प्राणयम शुरू करें और इसी में ही आपको बंद करना हैं दो प्राणयम के बीच में थोड़ा अंतर होना चाहिए बस्तिका प्राणयाम बस्तिका प्राणयाम एन्हें लोहार के धौकनी के समान आपको स्वास लेना है और छोड़ना है छिन मुद्रा लगी भी इसमें आपको स्वास को लगातार लेना है छोड़ना है लगातार आप स्वास को गही ले और फिक हैं जब धौकनी के समान लगातार स्वास चलती है तो अच्छा प्राणयम करते ही करते आपके फैफड़े जो बंद रहते हैं वे खुलना शुरू हो जाते हैं अधिक्तम आप जरंदर बंद का प्रयूग करिए तो फैफड़े आपकी खुलना शुरू हो जाएंगे दीरे दीरे आप गरतन को वापिस लाएं यदि आपको सर्वाइकल तो सामने जरंदर मंद ना लगाएं पुझ्याई प्राणयम उज्याई प्राणयम में आपको घुराटों के समान गेहरी स्वास को लेना है और छोड़ना है यहने थ्रोट मसल को थोड़ा टाइट करता है चिनमत्रा और घुराटों के समान आप गेहरी गेहरी स्वास हैं और स्वास को वाकिस बाहर का लें झाल झाल शीतली प्रणयम जिवा को दात के बीश में दमाएं जिवा को दात के बीश में दबा कर गहरी स्वास लें और नाक से गहरी स्वास को वापिस बाहर में काल दें फिर जीप को दात के बीश में दबा कर गहरी स्वास लें और नाक से बाहर निकाल लें इस पकार से अप लगातार स्मात कुझें छोड़ें शीद करी रामयम शीद करी प्राणयम चिन मुत्रा जीप को गोल करके आप गहरी स्वास लें और स्वास को बाहर निकाल दें उसकी बाद आपको कुम्भक करते हुए बंदे लगाना है चल अंतरबंद शीद करी प्राणयम करने से आपकी त्वचा निखरती है गर्मी की मात्रा कम होती है यदि आप गर्मी के रोग से पेडित हैं आपको पसीना बहुत ज़्यादा आ रहा है गर्मी बहुत लग रही है ओस समय आप शीद करीप करें और कुम्भक लगाईए निश्चित आपकी गर्माट में कमी होगी तलिवे में जो पसीना आता है वह भी आपको कम होगा चक्कर नहीं आएंगे गबडाट आपको नहीं होगी इन तमाम शरीव और मांसिक बरिशानिया को दूर करने के लिए शीतकारी प्राणयाम की क्रिया बहुत लापकारी है आप पूरी स्वास को पी कर जल अंदर मन लगाएं याने चिन को कॉलर बोन में लॉक करती चेए प्रत्येक प्राणयाम की बाद प्रयास करें कुम्भग आपके लगना चाहिए कुछ तेर बिल्कुल शांते बैठे हैं उसकी बाद ग्यरी स्वास से चलने दीजिए मन को स्वास पर किंद्रित करें ब्रावरी प्राणयाम अंगोठे से आप कान बंद करें और पॉइंट फिंगर, मिड्ल फिंगर, तिंग फिंगर से देत्रि बंद करें ग्यरी स्वास ले और भावरी के समान बिंजन करना है यह क्रिया मानसिक तनाव को दूर करने के लिए इसमृति को तेज करने के लिए तवचा को निकारने के लिए एरी कान में आपको बहरा पन आ रहा है उस बहरे पन को दूर करने के लिए ऐस क्रियाएं बहुत लाबकारी हैं इसका भ्यास करते करते आपकी कान की छमताय बढ़ेंगी बहुत दूर का आप सुन सकते हैं कभी कभी बीच में आपको जटके भी नीद के आते हैं या सोहवी क्रिया हैं और धीरे से आप हाथ को वापिस लाकर उन्हें पदमासन में ध्यान में पेड़ जाएं इस क्रिया के बाद आपको ध्यान नीमित करना चाहिए प्रहमी प्रणयम करने के बाद में ध्यान गहरा होता है गुरुमद्य के बीच में आप ध्यान को किंद्रित करें पैरों के पंजों से लेकर सिर्थ तक की संपूर आकरती गहरे आराम को प्राप्त है ध्यान एक साकारात्मक सोच है मूर्चा प्राणयाम मूर्चा प्राणयाम क्या बलते मूर्चा एने चिनमत्रा में बैठकर नाक से गहरी स्वास को लेना है और मुख से हा करते स्वास को वाविस निकालना है इस क्रिया को जब आप पचास से लेके साट बार तक करेंगे तो आप गहरी ध्यान को पराप्त होंगे दिमाग के तमाम तनाव शुन्य हो जाएंगे और उसकी बाद बंद करना है नाक से गहरी स्वास लेना है इस प्रकार चालिस बार तक मूर्चा प्राणयम के प्रियुक करें मस्तिश्क बिलकुल आपका शांत हो जाएगा विचारों की भागा दोड़ी आपकी खत्म हो जाएगी ध्यान आएक साकारात्म के सोच है मूर्चा प्राणयम करते ही करते करते ही करते मस्तिश्क बिलकुल शून्यम तनाव रहित कानों की शक्ति आपकी बढ़ेगी नेत्र जोती आपकी बढ़ती है सरदी खासी जैसे रोग आपके शीक दूरोते है फ्रेफड़ा की छमताय बढ़ती है तो अच्छा आपकी निखरती है तनाव गर्स्त जीवन आपका शन्त होता है इसके बाद आप गहरे ध्यान को चले जाए तो एक आनंद में और खुशाली का भरपूर जीवन जीते हैं प्राणायम के साथ तो आईए प्राणायम करे अपने जीवन को और समुचे विश्व को एक बहतर जगे बनाए हम सब के लिए